असलाम वालेकूम आज हम बनाएंगे चावल की खीर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं तो लाल सब्सक्राइब का बटन दबाएं बराबर का जो बेल आइकेन है उसे प्रेस करें इससे मेरी वीडियो आपको फिरी में देखने को मिलेगी कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हैं तो लाइक करें और जाधा से जाधा शयर्ट तो इसके लिए मैंने ड्राइफूट ली हूँ ड्राइफूट में चारोली काजू बादाम और फिस्ता ली हूँ शक्कर ली हूँ और इलाइची पॉडर और काजू काजू और चावल और दो लिटर दूद और उसमें डालने के लिए मिल्क मेट भी लिए हूँ काजू और चावल को हम मिक्सर में पीस कर लेंगे फिर एक बर्दन में दो लिटर दूद डालकर इसको अच्छी तरह से पकाएंगे अब इस दूद को इसी तरह पकने देंगे ये मेरी रेसे पर आपको अच्छी लगती है तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करिए और कमेंट में भी आप बता सकते हैं तो फिर हमने जो चावल और काजू पीस कर लिये थे ग्रैंडर में इसको हम दूद में मिलाएंगे और इसको अच्छी तरह से पकाएंगे पकाते वक्त बराबर चलाते रहेंगे बिल्कुल भी हाथ रुकाना नहीं है नहीं तो काजू और चावल बरतन में लग सकते हैं आजाएंड़ चावल बरतन में लग सकते हैं तो यह दूद पक रहा है तब तक हम पैन में घी डाल कर बारी बारी हम हमारे ड्राय फ्रूट रोस्ट करके लेंगे विर्ज में कटोरी शक्कर मिला कर अच्छी तरह से मिला देंगे फिर बाद क्योंकि मुझे आगे चलके इसके अंदर मिल्कमेट का एक छोटा सा डबा डालना है इसलिए शक्कर मैंने एक कटोरी ही ली हूँ दोनों मिलाकर मिठा बराबर हो जाएगा फिर अभी इसमें मैं दो चमच कश्टड पॉडर दूद में भूलकर इसमें मिला रही हूँ इसमें हम मिलाकर आइस्ता आइस्ता से इसको चलाएंगे मुसलसल चलाते रहेंगे ताके इसमें लंस ना हो अभी अच्छी तरह से ये खीर पक रही है है अभी इसके अंदर हमारे dry food डालेंगे जो भी हमने dry fruit रोस्ट किये थे वो इसमें डाल देंगे ज़सारोली और पिस्ता इसमें डाल देंगे और उसमें एलाइची powder भी जो मैंने ली हूं उसे gotta к्राइची तरह से powder बना ली ओ उससे भी इसके इंदर डाल देंगे और अच्छी तरह से मिक्स करकर एक उबाल आने तक अच्छी तरह से पांच मिनिट तक पकाएंगे इसमें एक टीन मिल्क में छोटा वाला थोड़ा थोड़ा करके डाल कर और अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेंगे और इसको एक उबाल आने तक पकाएंगे हमने मिल्क में डाल कर एक उबाल ले लिए हैं और अच्छी तरह से खीर बनकर तयार हो गई है अब मैं इसको रिशाओट करती हूँ और इसको मैं ड्राइफूस से सजाती हूँ तो चावल की खीर बनकर तयार हो गई है जोयास किचन को लाइक करो शेयर करो और सबस्क्राइब करो और खीर कैसी बनी है मुझे कमेंट में जरूर बताओ मुझे अपनी अच्छी अच्छी दुआओं में याद रखो फिर मिलती हूँ अगली रेसेपी में तब तक के लिए अलाहाफीज